सरकारी नौकरियों के नाम पर पूरे देश के किसी भी व्यक्ति को अराजकता करने का कोई अधिकार नहीं है। गुंडागर्दी करने का किसी को भी अधिकार नहीं है। अनेकों लोग सरकारों पर दबाव भी बनाने की कोशिश करते हैं कि सरकारें सरकारी नौकरी क्यों नहीं देती हैं। यह संभव नहीं है कि प्रत्येक व्यक्ति को नौकरी दे दी जाए। सरकारी नौकरी प्रत्येक व्यक्ति को दी जाए, ऐसा कैसे संभव हो सकता है? किसी भी लोकतांत्रिक देश की पूरी व्यवस्थाएँ वहाँ की सरकार के हाथ में होती हैं। पूरे केंद्र की सरकार पूरे देश को कंट्रोल करती है। उसके साथ साथ पूरा देश कई सारे प्रदेश और कई सारे यूनियन टेरिटरीज के रूप में बंधा होता है। प्रदेशों में मुख्यमंत्री भी अपने जिम्मेदारियों को निभाते हैं। इस प्रकार से सभी अपनी अपनी जिम्मेदारियाँ सरकार के माध्यम से चलाते हैं। लोकतांत्रिक देश की व्यवस्था में सरकार ही मालिक है। अब ये सोचने की बात है, ये समझने की बात है, ये कहाँ तक सही है कि यदि सरकारों ने हमें नौकरी नहीं दी तो हम कुछ भी करने को तैयार हो जाएँगे, दंगा फसाद करेंगे, मारपीट करेंगे, अराजकता करेंगे। नहीं, किसी भी कीमत पर इसे स्वीकार्य नहीं किया जा सकता। और यदि इस प्रकार की गतिविधियों को जबरन देश को शामिल करके उसके ऊपर थोपा जाएगा तो यह असंवैधानिक होगा।
महत्वपूर्ण यह है कि ये मालिक की ज़िम्मेदारी है, ये मालिक का कर्तव्य भी है कि वह अपनी व्यवस्था को उस हिसाब से चलाए जिस हिसाब से सरकार देश को लाभ प्रदान कर सके। सरकार का ये अधिकार नहीं कि वह कुछ भी करे, सब कुछ लुटा दे। यह बिल्कुल ठीक नहीं है, न होना चाहिए। और इसलिए सरकार इस बात का निर्धारण करेगी कि उसे कितने सरकारी नौकरी देनी है। सोचने की बात है, अगर एक कार्य है, उस कार्य को करने के लिए सरकार को दस लोगों की आवश्यकता है, दस के माध्यम से वह उस कार्य को पूरा करवा सकती है, तो फिर ग्यारह लोगों को वह क्यों नौकरी दे? बल्कि उसे तो और कम करके यदि दस लोग कार्य कर सकते हैं तो कोई ऐसी तकनीक निकाली जाए, कोई ऐसी कोशिश की जाए जिससे कि दस के बजाय ये गिनतियाँ और कम तक पहुँच सकें। जब खर्चा कम होगा, लागत कम होगा, तब ही लाभ होगा। और यदि इस हिसाब से कार्य नहीं किया जाएगा तो देश कैसे चलेगा? मैं आहत हूँ कि आए दिन जब देखिए तब कहीं छात्र बवाल कर रहे हैं तो कहीं सरकारी कर्मचारी बवाल कर रहे हैं, कहीं कोई बवाल कर रहा है, कोई कहीं हड़ताल कर रहा है, कोई दंगा फसाद कर रहा है, मारपीट कर रहा है, अराजकता कर रहा है। ऐसे तो नहीं चल सकता। आखिर मेरे बात ये समझ नहीं आती कि पूरे देश के सभी लोग सरकारी नौकरी ही क्यों पाना चाहते हैं। वे ऐसे क्यों नहीं बनना चाहते कि वे औरों को भी नौकरी दे सकें। अब मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि आखिर सरकारी नौकरियों में ऐसा क्या रखा है जिसके लिए लोग कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं।
लेकिन कुछ भी करके जगह को पाने की कोशिश संशय पैदा करती है और इस संशय में ऐसी गतिविधियाँ करने वाले ही लोग अपने आप को प्रश्न चिन्ह लगाकर प्रस्तुत करते हैं। हमें ऐसी गतिविधियों से बचना होगा। सरकार जिस प्रकार से भी हमें नौकरियाँ देती है, हमें स्वीकार्य होना चाहिए। यही एक देश के नागरिक की ज़िम्मेदारी है और उसका धर्म भी।